नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, इंडिया ने ब्रह्मोस मिसाइल के दो टेस्ट किए हैं जो कि दोनों सफल रहे हैं। एक टेस्ट इंडियन नेवी की तरफ से किया गया है जो कि दोस्तों एक गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर से किया गया है, और दूसरा टेस्ट ब्रह्मोस मिसाइल का डायरेक्ट हिट रहा है, ये Indian Airforce की तरफ से किया गया है जो कि Sukhoi 30 M K I fighter jet से अंजाम दिया गया है। आज इसी के ऊपर बात करेंगे, चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Indian Airforce ने सफलतापूर्वक ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को टेस्ट फायर किया है सुखोई 30 M K I fighter jet से ईस्टर्न सी बोर्ड के अंदर। और सबसे बड़ी बात यह है कि Indian Airforce ने कहा है कि इसमें उनके साथ में इंडियन नेवी का भी क्लोज कोऑर्डिनेशन रहा है। इसे ईस्टर्न सी बोर्ड से अंजाम दिया गया और अपने टारगेट को पिन पॉइंट एक्यूरेसी और प्रिसीजन के साथ में मिसाइल ने हिट किया है। और दोस्तों, आपको बता दें कि 2016 के अंदर गवर्नमेंट ने यह फैसला किया था कि इस ब्रह्मोस मिसाइल के एयर वेरिएंट को सुखोई 30 M K I fighter jet के साथ इंटीग्रेट किया जाएगा और 40 ऐसे सुखोई फाइटर जेट को मॉडिफाई किया जाएगा। और दोस्तों, बड़ी बात यह है कि इस सफलता से अब Indian Airforce की कैपेबिलिटी बढ़ गई है डायरेक्ट स्ट्राइक करने की एक स्टैंड ऑफ रेंज से। और दोस्तों, ये भी बताया जा रहा है कि पहले इस मिसाइल की रेंज 290 किलोमीटर थी और अभी जिस मिसाइल को टेस्ट किया गया है इसकी रेंज 350 किलोमीटर हो चुकी है। और इसके अलावा दोस्तों, जो दूसरा टेस्ट किया गया है उसे हमारे guided missile destroyer INS Delhi से किया गया है, उसी के ऊपर से इस मिसाइल को फायर किया गया टारगेट के ऊपर। ये हम कह सकते हैं कि ब्रह्मोस मिसाइल का एंटीशिप वेरिएंट था और इसे एक अपग्रेडेड मॉड्यूलर लॉन्चर का इस्तेमाल करते हुए टेस्ट किया गया। और इस टेस्ट से दोस्तों जो चीज़ वैलिडेट हुई है वो ये है कि ब्रह्मोस मिसाइल की जो स्ट्राइक करने की कैपेबिलिटी है वो काफ़ी लंबी दूरी तक है और साथ ही इससे इंटीग्रेटेड नेटवर्क सेंट्रिक ऑपरेशन का भी वैलिडेशन हुआ है एक फ्रंटलाइन प्लेटफॉर्म से। और दोस्तों, आपको ये भी बता दें कि आईएनएस दिल्ली से ये इस मिसाइल का पहला टेस्ट था। तो ऐसे में दोस्तों ये बहुत ही बड़ा टेस्ट है और इसका सफल होना इंडियन नेवी और Indian Airforce दोनों के लिए बड़ी सफलता है। धन्यवाद, जय हिंद।